हेलो स्टूडेंट, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं engineering physics 1, यानी कि फ़र्स्ट सेमेस्टर के जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे वो किसी ब्रांच से हो, उनके लिए ये पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पेपर कॉमन है सारे स्टूडेंट के लिए। तो चलिए आज का क्वेश्चन पेपर हमारा रहेगा इसी पे, तो स्टार्ट करते हैं। 2022 में पूछा गया था ये क्वेश्चन, मीन्स ये लेटेस्ट क्वेश्चन पेपर आपको दिखाया जा रहा है ताकि आप अपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स ला सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि यहाँ पर आपको दिख रहा है Jharkhand university of technology means J U T, तो ये आपका झारखंड में जितने भी यूनिवर्सिटी से कॉलेज लिंक है उसके लिए ये पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सारे के सेम आपका क्वेश्चन रहेगा। साथ ही जो दूसरे मीन्स झारखंड से नहीं है उनके लिए भी हेल्पफुल है क्योंकि सिलेबस ऑलमोस्ट सेम रहता है, तो आप लोगों को एक आइडिया मिल जाएगा कि क्वेश्चन कैसे बनते हैं। फर्दर हम लोग देखेंगे कि इसमें आपको टाइम 3 आवर्स मिलता है और साथ ही पासिंग मार्क्स आपका यहाँ पर 26 है और फुल मार्क्स 80 है। तो स्टार्ट करते हैं आज के पेपर। इसमें आपको इंस्ट्रक्शन पहले रीड करना है ध्यान से। Answer in your own words, all answer all question, marks are given in the right margin. तो सारे क्वेश्चन को आंसर देना है और मार्क्स आपका राइट साइड में लिखा हुआ है। पहला क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिख रहा है, इसको थोड़ा सा जूम किया जाए और ये आपका है चूज द करेक्ट आंसर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। साथ ही हम लोग स्टार्ट करने से पहले देख लेते हैं कि मार्क्स क्या अलॉटेड है। तो आपको 8 एम सी क्यू मिलेगा और पर एम सी क्यू में आपको 2 मार्क्स इंक्लूड है, तो यानी कि 16 मार्क्स आपको टोटल मिल जाएंगे अगर आप सारे सॉल्व कर लेते हैं। तो चलिए पहला देखते हैं यूनिट ऑफ एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन का यूनिट क्या है, तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो इसमें आपको क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आपका मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, आप लोग जो मैं बता रहा हूँ उसी पे टिक कर दे, प्रीवियसली जो टिक किया हुआ ये यहाँ पर रॉन्ग है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, which is a vector quantity. तो वेक्टर क्वांटिटी यहाँ पर क्या है ये पूछा गया जा रहा है। तो वेक्टर क्वांटिटी और एक आता है उसके साथ स्केलर क्वांटिटी, तो दोनों में अगर आपको डिफरेंस पता है तो आप इजीली इसको मार सकते हैं। चलिए मैं बता दूं स्केलर क्या होता है। स्केलर में आपका ऐसा क्वांटिटी आता है जिसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, लेकिन वेक्टर क्वांटिटी में क्या होता है, मैग्नीट्यूड तो होता ही है, साथ ही उसमें डायरेक्शन भी इंक्लूड होता है। तो यहाँ पर हम लोग से पूछा गया है कि वेक्टर क्वांटिटी क्या है, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, फोर्स। फोर्स आपका क्या हो जाएगा, वेक्टर क्वांटिटी, इसमें मैग्नीट्यूड है साथ ही साथ डायरेक्शन है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन स्टूडेंट ने डिस्टेंस टिक कर दिया जो कि रॉन्ग है, वो आपका स्केलर क्वांटिटी में आता है। अब क्वेश्चन 3 में देखेंगे, what type of wave carry sound in air. तो साउंड वेव्स क्या वेव्स है ये आपसे पूछा जा रहा है।
तो sound waves are longitudinal wave. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. How many significant digit are in, तो इसमें आपका सिग्निफिकेंट डिजिट पूछा गया है, तो यहाँ पर आपका सिग्निफिकेंट डिजिट क्या है ये आपको बताना है। तो आप लोग जैसे देख सकते हैं यहाँ पर आपका सिग्निफिकेंट डिजिट क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यानी कि 4, जो कि यहाँ पर सही है। चलिए इसको हम लोग ऐसे ही छोड़ते हैं, ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपके मन में डाउट है कि यहाँ पर पॉइंट के बाद ज़ीरो है उसको क्यों इंक्लूड नहीं किया, लेकिन ज़ीरो जो नंबर के बीच में उसको इंक्लूड किया जाता है, ये बात आपको ध्यान रखना। नेक्स्ट है viscosity is a property of, तो विस्कोसिटी किसका प्रॉपर्टीज है, तो ये प्रॉपर्टी आपका है लिक्विड का, लिक्विड का प्रॉपर्टी है। तो एक एग्जांपल आपको दिया जाता है जैसे वाटर, वाटर को अगर हम लोग फ्लोर पे, अगर हम लोग का वाटर गिर गया मान लीजिए गलती से, तो वो जिधर डाउन होगा उधर जाने का कोशिश करता है, ठीक है। तो लेकिन अगर आप लोग मधु यानी कि हनी, हनी को डाल देंगे तो वो आपका उतना मूवमेंट नहीं करेगा जितना कंपैरिजन टू वाटर। तो वाटर का विस्कोसिटी आपको माइंड में क्लियर हो जाएगा कि विस्कोसिटी क्या है और किसका विस्कोसिटी ज़्यादा है। तो हम लोगों ने एग्जांपल लिया था एक वाटर और एक हनी का, तो यहाँ पर वाटर का विस्कोसिटी कम है, इसीलिए वो जिधर स्लोप होगा उस डायरेक्शन में फ्लो हो जाएगा easily. Comparison to honey, honey का विस्कोसिटी कितना ज़्यादा है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा है, इसी कारण वो उतना मूव नहीं करेगा। चलिए क्लियर हो गया। अब चलते हैं हम लोग का क्वेश्चन पेपर में। नेक्स्ट यहाँ पर हम लोग देखते हैं question number 6, the energy possessed by body by virtue of its motion is called. तो, तो जब बॉडी के पास एनर्जी हो और मोशन के कारण हो तो तो उसके पास कौन सा एनर्जी रहा, काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी आपका रिलेटेड है, जब बॉडी के पास स्पीड हो, मोमेंटम हो, मोशन हो, तो उसके पास क्या पोज करता है, वो काइनेटिक एनर्जी पोज करता है। साथ ही साथ आपको पता चले पोटेंशियल एनर्जी, तो पोटेंशियल एनर्जी वैसा एनर्जी है जब बॉडी एक सर्टेन हाइट यानी सर्टेन हाइट में हो तब वो पोटेंशियल एनर्जी को गेन करता है। जैसे कि आपका एग्जांपल हो गया डैम, डैम में जमा हुआ पानी एक पोटेंशियल एनर्जी को कंजर्व करता है, तो ये आपका एग्जाम्पल हो गया। और एक मूविंग बस, ट्रेन या फिर कोई भी चीज़ आपका काइनेटिक एनर्जी को पोज करता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये पेज कंप्लीट हो गया, अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट पेज पे।
आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं प्लीज़ टर्न ओवर, यानी कि ये पेज कंप्लीट हो गया। पेज नंबर टू पे हम लोग आ गए हैं और आप लोग यहाँ से देख सकते हैं ये पेज नंबर टू का साइन है और इसमें क्वेश्चन नंबर आपका सेवन यानी कि एम सी क्यू सेवन से स्टार्ट है। तो the unit of current is, तो करंट का यूनिट क्या है? तो इजी आपको अगर पढ़े हुए हैं तो समझ में आ रहा होगा, एम्पियर इसका यूनिट हो जाएगा। और साथ ही आप लोगों को बताना है कि आप लोगों को फर्दर किस ब्रांच, किस एग्ज़ाम और कौन से नोट्स चाहिए, सारे आप लोग कमेंट में बता सकते हैं, आपको फर्दर उसके वीडियो आपको मिल जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है the spherical shape of a rain drop. तो जो भी रेन ड्रॉप होते हैं उसमें पानी का बूंद जिसको हम लोग बोलते हैं, तो वो एक स्फेरिकल शेप के फॉर्म में गिरता है। तो ये किसके कारण होता है ये पूछा है, मीन्स कौन सा साइन की वजह से, रीज़न की वजह से ये होता है। तो यहाँ पर आप लोग ऑप्शन देख सकते हैं, यहाँ पर दिया गया है डेंसिटी ऑफ वाटर की वजह से, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ग्रेविटी या फिर सरफेस टेंशन। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर, सरफेस टेंशन, जो कि इस स्टूडेंट ने भी सही आंसर किया है। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। यहाँ पर है state and explain Newton's law of gravitation. तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको ज़रूर आना चाहिए और क्वेश्चन रिपीट होते हैं, ये गारंटी है कि क्वेश्चन आपके रिपीट होंगे। तो आप लोग जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और साथ ही उससे भी पहले जो जो क्वेश्चन आए वो सारे आप लोग देख के जरूर जाए, ताकि आपको एक आइडिया बन जाएगा कि क्वेश्चन कैसे आने वाले हैं, रिपीट होते हैं कि नहीं ये भी आपको पता चल जाएगा। तो सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हमारे प्लेलिस्ट में मौजूद है, आप लोग वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला पार्ट है state and explain Newton's law of gravitation. Second आपका पार्ट है define surface tension and write its SI unit. तो डिफाइन भी करना है, एसआई यूनिट भी लिखना है साथ में। फिर है write the relation between surface tension, capillary rise and radius of capillary. तो इसके बीच में आपको रिलेशन भी बताना है और यहाँ पर आपको मिल जाएंगे टेन मार्क्स। तो ये सब क्वेश्चन जिसमें आपका ए और बी दिया रहा है, इसको करने से पहले एक बात ध्यान रखना है कि अगर आपको ए और बी दोनों आता है अच्छी तरह से तभी आप इसको अटेम्प्ट कीजिए, नहीं तो आप दूसरे क्वेश्चन पे जा सकते हैं। थ्री आपका है डिफाइन मॉलिकुलर रेंज, तो मॉलिकुलर रेंज को डिफाइन करना है। बी में है define angular displacement, angular velocity, angular acceleration, ये सारा चीज़ आपको डिफाइन होना चाहिए जो भी एंगुलर से रिलेटेड है। नेक्स्ट आपका है establish the relation between linear velocity and angular velocity. तो लीनियर वेलोसिटी और एंगुलर वेलोसिटी के बीच रिलेशन आपको स्टेबलाइज करना है। क्वेश्चन नंबर फोर है state and explain Newton's laws of motion.
तो स्टेट करना है और एक्सप्लेन भी करना है क्या न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, बहुत इंपॉर्टेंट है न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, ये आपको ज़रूर करके जाना है। जितने भी क्वेश्चन है सारे इंपॉर्टेंट हैं। और मैं बता देना चाहता हूँ कि आप लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का भी एक सीरीज़ है वो ज़रूर देख के जाए। बी पार्ट है derive the equation of potential energy and kinetic energy. आपका इसका सॉल्यूशन मीन्स अगर आप सॉल्यूशन चाहते तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और इसका फुल सॉल्यूशन एक जगह पे आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है स्टेट हुक्स लॉ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे। Define Young modulus, bulk modulus and modulus of rigidity, सारे क्वेश्चन इतने इंपॉर्टेंट हैं कि ये रिपीट होना तय है। आपका क्वेश्चन 20 में आ गया है डिफाइन विस्कोसिटी, तो विस्कोसिटी भी डिफाइन करना है और क्वेश्चन आपका इसी के आसपास बनेगा, ऐसा नहीं कि कुछ और बन जाए। अगर यहाँ पर डिफाइन यंग मॉडुलस बोला है तो उससे रिलेटेड कुछ और आपको दे देगा। हुक्स लॉ बोला है तो कभी-कभी हुक्स लॉ को और बड़ा करके लिखने बोल देगा, ऐसे ही देता है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है define the linear areal cubical expansion and give the relation between them. तो ये सारे आपके 10 मार्क्स के क्वेश्चन हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो इसी के हिसाब से आपको अपना वर्ड भी डिसाइड करना है कि 10 मार्क्स के क्वेश्चन में कितने हम लोग पेज इसमें लिख सकते हैं। फिर आपका बी है डिफाइन इनर्शिया, तो इनर्शिया को भी आपको डिफाइन करना है। क्वेश्चन नंबर 7 है आंसर द फॉलोइंग, इसमें आपको कुछ क्वेश्चन है इसको आपको आंसर करना है। साथ ही देख लेते हैं इसमें आपको मार्किंग स्कीम है 10 मार्क्स। तो पहला आपका है डिफाइन इको एंड रिवर्बरेशन, ठीक है, साउंड चैप्टर से रिलेटेड है। बी आपका है node and anti nodes, write Sabine formula. Question number 8 यहाँ पर आपका न्यूमेरिकल्स है, तो न्यूमेरिकल्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है सारे चैप्टर के। तो यहाँ पर है find the viscous force acting on a rain drop of radius 0.5 M M falling with a terminal velocity of 2 metre per second in air. Give given viscosity of air आपको दिया गया है 18 into ten to power minus six K G metre पर, पर मीटर पर सेकेंड। तो ये आपका दिया गया है, गिवन है, और आपको इसमें सॉल्व करना है। तो फॉर्मूला अगर आपको पता है तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। चलिए ये आपका पेपर हो जाता है पूरा, तो इसको प्रैक्टिस करके आप लोग ज़रूर जाएँ और साथ ही साथ इसकी सॉल्यूशन चाहिए तो आप लोग कमेंट में ज़रूर लिखें ताकि मैं फर्दर एक वीडियो बनाऊं जिसमें इसका सॉल्यूशन पूरा डिटेल में दिया हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर के साथ। टिल देन बाय एंड जय हिंद।